हाय, गुड मॉर्निंग। आज हम जानेंगे इम्पोर्टेंट इंडियन किंग्स और डिनेस्टीज के बारे में। भारत बहुत खूबसूरत देश रहा है और यहाँ राज किया है बहुत सारे राजाओं ने। तो आज चलिए देखते हैं वो किंग्स और वो डिनेस्टीज कौन सी थी जिन्होंने भारत पर एक लंबे टाइम तक राज किया है। टाइमलाइन को अच्छे से समझने के लिए और अपने कोर्स को कंप्लीट करने के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम देखेंगे कि सबसे पहले भारत पर एक लंबे टाइम तक राज किया था नंदा डिनेस्टी ने और उसी टाइम पर और भी रूलर्स थे जो डोमिनेंट हो रहे थे। नंदा डिनेस्टी का डिक्लाइन होते होते इंडो ग्रीक एंटर कर चुके थे नॉर्थ वेस्ट की तरफ से और साथ में ही अब जब लास्ट रूल, नंदा डिनेस्टी रूलर को खत्म किया जाता है तो मौर्य डिनेस्टी आ जाती है। मौर्य डिनेस्टी में अशोका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रूलर है जो कलिंगा की बैटल के साथ साथ उनका नाम और उनका धम्मा का नाम पॉपुलर हो जाता है। संगम चेरा साउथ में काफी पॉपुलर होते हैं। संगम जो इम्पोर्टेंट उस समय टेनुअर है जब संगम लिटरेचर लिखा जाता है। सातवाहना, कलिंगा और उसी समय अगर आप नॉर्थ वेस्ट की तरफ ध्यान देंगे तो इंडो ग्रीक के साथ साथ अब जो है मौर्य डिनेस्टी खत्म होते ही शुंगा एम्पायर भी आ जाएगा। शुंगा एम्पायर और सातवाहना तब डेक्कन में चला जाता है और डेक्कन के साथ साथ इंडो ग्रीक अब बटेंगे। इंडो ग्रीक के अलग अलग ग्रुप्स बनेंगे जिसमें इंडो सीरियन और कुछ टाइम के बाद एक और नया ग्रुप आ जाता है जिसे हम इंडो पार्थियन के नाम से जानते हैं। इंडो सीरियन बहुत छोटे ग्रुप बन के रह जाता है, काफी टेन्योर आते आते अब हम एडी में पहुंच चुके हैं और 80 एडी के पास इंडो पार्थियन अब काफी कम एरिया जो है कवर कर रहा है। बट उसके बाद जो कुशाना आते हैं, कनिष्का रूलर, वो 250 एडी तक रूल करते हैं और उस समय शका ईरा भी आता है। कालाभ्रास और भक्ति चेरास काफी डेवलप्ड उस समय होते हैं और उनकी हिस्ट्री में काफी इंपॉर्टेंस भी है। फिर हम देखेंगे कि नॉर्थ एरिया, जो नॉर्थ इंडिया है, उस समय वहां जो इंपॉर्टेंट रूलर आया वो आया है गुप्ता एम्पायर, जिसमें चंद्रगुप्ता और आपके इंपॉर्टेंट होते हैं समुद्रगुप्ता। उसके बाद हम देखेंगे कि भक्ति चेरास काफी नीचे नीचे तक रह गए, श्रीलंका तक सिर्फ रह गए हैं, लेकिन इस एरिया में ऊपर शाही, कश्मीर की तरफ शाही डिनेस्टीज है जो हिंदू शाही रूलर्स के नाम से जानी जाएंगी। और उसके बाद जो हर्षा एम्पायर आता है, जब गुप्ता डिनेस्टी का खत्म हो जाता है तो उस समय हर्षा बहुत इंपॉर्टेंट डिनेस्टी आती है। देन यहाँ काफी लंबे टाइम तक पाला एम्पायर रूल करेगी 1174 एडी तक। उसी समय राष्ट्रकूटा डिनेस्टी जो डेक्कन की तरफ है, जो 972 एडी में रूल कर रही है, ठीक है। पाला और राष्ट्रकूटा साथ साथ में चल रहे हैं क्योंकि हम देखेंगे कि कन्नौज को लेकर एक बैटल चलती है इनके बीच में। फिर हम देखेंगे चोला डिनेस्टी जो एक टाइम पे तो काफी डोमिनेंट रहती है, पूरा आपका ईस्ट का सारा एरिया और नीचे तक कवर करती है। बट जब दिल्ली डिनेस्टी भारत में आ जाती है, दिल्ली सल्तनत आ जाती है, उसमें पांच अलग अलग ग्रुप्स आ जाते हैं, तो धीरे धीरे चोला डिनेस्टी भी कम होने लगती है और होयसल एम्पायर एक नया एम्पायर डेवलप करता है। होयसल एम्पायर 1343 एडी तक रूल करता है और दिल्ली सल्तनत के बाद नेक्स्ट आएगा आपका मुगल एम्पायर, जो अहोम किंगडम्स के साथ कंटिन्यू क्लैश में रहा था। अहोम किंगडम काफी इंपॉर्टेंट है, उसको अलग से रीड करना जरूरी है। विजयनगर एम्पायर जो 1646 एडी तक, यानी जिस समय मुगल ऊपर रूल कर रहे हैं उस समय विजयनगर साउथ में रूल कर रहा है और काफी इंपॉर्टेंट रूलर उस समय चल रहे हैं। मराठा एम्पायर और मुगल एम्पायर ये दोनों टक्कर के रहते हैं, ठीक है, 1674 से 18 एडी तक रूल करते हैं। और सिख कॉन्फेडरेसी 1849 यानी महाराजा रंजीत सिंह के लास्ट उनकी डेथ के बाद लगभग सारा इंडिया 1922 तक जाते जाते ब्रिटिश के अंडर में आ जाता है और 1947 के बाद ये हो जाते हैं हमारे इंडिया की बाउंड्री। बस यही है हमारे इंडिया की अब तक की टाइमलाइन। इसको और डिटेल में समझने के लिए फॉलो कीजिए SouravSirClasses को, मैं वहां पर आपको ये सब डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ।